तो हेलो एवरीबन दोस्तों एक वार फिर से स्वालत है हमारे इस नए वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं करिज्मा एलबम डिजाइनिंग के बारे में जहां दोस्तों अगर आप भी करिज्मा एलबम खुद से डिजाइन करना चाहते हैं औ तो आप किस परकार से एक अच्छा साल लुक देंगे अपने डिजाइनिंग तो यही चीज हम आपको दिखाने वाले है इस वीडियो में कि दोस्तो आपका जो भी face only black and white करना है और उसका जितना भी other colors है वो आपको only for red है या फिर जो भी color है वही color आपको रहने देना है तो द effected को use करना है और आप अपने charisma album को काफी जैदा खूब सूरत मना सकते हैं और खूब सुन्दर से बढ़ा कर आप customer को दे सकते हैं जो कि दोस्तो है ना बहुत ही खूब सूरत दिखने में लगता है इस परकार का looks तो दोस्तो अगर आप इस परकार का look मनाना चाहता है तो इस वीडियो को बिल्कुल भी escape मत कीजिए इस वीडियो को दोस्तों पूरा end तक देखिए तभी आपको समझ में आएगा कि आपको किस परकार से इस परकार का look आपको देना है अपने footage में और बहुत ही आसानी से easy tips के माध्यम से तो दोस्तों मैं आपको ये चीज अभी बता र हुआँगा मेरे पास यहां 7.0 भी है और यहां पर दोस्तों मेरे पास Adobe Photoshop CS3 भी है ठीक है तो हम अभी आपको CS3 में बता रहे हैं फिर आपको इसी को हम आपको 7.0 में भी आपको बताएंगे ठीक है तो इसको आप बहुत अच्छे से follow कीजिए कि आपको इस परकार से आप ज है तो ठीक है तो ठीक है दोस्तों बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अगर आपने चैनल में फर्स्ट बार विजिट किया है तो प्लीज मेंने चैनल को लाल बटन को दबा कर चैनल को सब्स्राइब ज़रू कर ले और साथ में बैल आकन को ज़रूर प्रेस कर ताकि इसी तरह का latest से latest knowledgeable video आप तक जल से जल पहुंच सके तो ठीक है दोस्तो बिना देर के वीडियो को start करते हैं तो ठीक है दोस्तो देखे कि यहां से हम इसको कर देते हैं close और दोस्तो हम आपको नया footage लेकर के और आपको दिखा रहा है ठीक है तो दोस्तो देखे कि हमारे प इमेज में जाने के बाद यहां आपको मिल जाएगा adjustment adjustment में जाने के बाद दोस्तो आप आजाएगे यहां नीचे की और नीचे की और आने के बाद इसमें आप कहीं भी खोज सकते हैं replace color ठीक है दोस्तो आपको 7.0 के अंदर है तो आप यहां पर खोज लेंगे जहां भी है आ Photoshop में है, कोई दिकत नहीं है, सभी में यह आपको मिल जाएगा, Replace Color, तो इस Replace Color पर आपको only 4 क्लिक करना है, और दोस्तों, यहाँ पर आपको First Pen दिखाएगा है, Second Pen दिखा रहा है, और Third Pen दिखा रहा है, तो दोस्तों, आपको यहाँ पर First Pen पर ही क्लिक करके रखना है, First Pen, पहले First Pen पर क्लिक करेंगे, ऐसे, Select हो गया, उसके बाद दोस्तों, यहाँ पर जो है, Circulation इसका जो है कि दोस्तों, हम इसका 40 के आसपास रखेंगे, ठीक है, दोस्तों, 40 रखेंगे, 45 भी रख सकते हैं, कोई दिकत नहीं है, और यहाँ पर दोस्तों, Circulation को इसको हम कर देंगे, यहाँ पर Minus 100, ठीक है, दोस्तों, Minus 100 कर देंगे, और यहाँ सा थोड़ा Lightness है, तो इस Lightness को थोड़ा सा हम बढ़ा लेंगे, यहाँ पर हम करेंगे, इस Face पर क्लिक, ठीक है, तो दोस्तों, यहाँ पर हम इमेज को select करके रखते हैं, ओर यहाँ करेंगे, एक जगा करेंगे, ऐसे, ठीक है दोस्तों, इस परकार से क्लिक कर लेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों इसका चेंज हुआ अब हम करेंगे दोस्तों इस सकेंड पैन पर क्लिक करेंगे अब इसमें दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है यहां भी और दोस्तों यहां पर आपको इस दूसरे जगह पर क्लिक करना है ऐसे ठीक है दोस्तों देखें कि यह आ इस red वाले अगर white हो जा रहा है तो इसके आप back कैसे करेंगे तो यह control alt z से back नहीं होगा, ठीक है, इसके लिए दोस्तों यहाँ erase tool, ठीक है, erase tool, इस erase tool पर ऐसे click करेंगे और यहाँ हम करेंगे इस red वाले पर click तो यह red वाला हट जाएगा, ठीक है, देख रहा है, यह red वाला हट गया है, तो दोस्तों यह भी अट गया, तो हम करेंगा, फिर से इस second वाले pen पर click, और second वाले pen पर click करने के बाद इस परकार से आप इसको look दे देगे, इस वाले पर click करके आप इसका look अच्छे से दे सकते हैं, देखिए, हमने यहाँ पर इसका look दे देगी है, और दोस्तों यह photo जो है color से आप black and white में convert हो चुका है, तो यहाँ पर देख रहा है, black and white में यह photo हमारा convert हो चुका है, अब हमें क्या करना है, इसको कुछ नहीं करना है, हम कर देगे यहाँ पर okay, इसका दोस्तों lightness और आप बढ़ा सकते हैं, तो कोई दिकत नहीं यहाँ से आप यह भी ब तो यहाँ तक तो आपने पूरी अच्छी तरह से समझी लिए होंगे कि आपको किस परकार से करना है, तो दोस्तों यह photos of CS3 हो, या PS हो, या आपके पास add of photos of 7.0 हो, कोई भी में आप कर सकते हैं, किसी भी photos of में आप इस परकार का effect लगा सकते हैं, बहुत ही easy माधियम से, तो तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप बता देते हैं, कि आपको जैसे यहाँ पर इस मेहंदी को भी आपको जैसे लग रहा है, कि आपको इतना ही को आपको रखना है, इस मेहंदी वाले को आपको अगर करना है, black and white, तो दोस्तों आप क्या करेंगे, इसका duplicate layer बनाएंगे ठीक है, एक आप duplicate layer बनाएंगे, या तो फिर दोस्तों आप क्या करेंगे, यहाँ से करेंगे इसको ऐसे select कर लेंगे, ठीक है, इस tool से हम ऐसे select कर लेते हैं, इसको ऐसे select कर लेते हैं दूस्तो जितना अच्छे से अच्छे से असलेक्ट कर सकते हैं सेलेक्ट करने के बाप, उसको as-select कर लिए इसको कॉपी करनेंगे और कंट्रोल से इससे पेश्ट कर देंगे अब दूस्तो क्या हो गया यह इतना हमारा कंप्लीट हो गया अब हम क्या करेंगे इसको फिर जाएंगे इमेज, अजस्टमेंट और रिप्लेस कलर, रिप्लेस कलर पर जाने के बाद, अब क्या करेंगे, इसको इमेजेश को ऐसे ही सेलेक्ट करके रखेंगे, और उसके बाद दोस्तों इसको सर्कूरेशन को यहां पर हम कर लेंगे, माइन करने के बाद आप इसका लुक दे सकते हैं और बना सकते हैं। और दोस्तों यहां पर करने के अगर हैं। जादा भी कर सकते हैं तो दोस्तो इतना पर ये फ्रोफ्रेक्ट दिख रहा है हम करेंगे ओके और दोस्तो अब इसके बाद हम क्या करेंगे यहां पर करेंगे इसको इस कोपी वाले फाइल पर क्लिक यहां क्लिक इसको हम कर लेंगे इन्वर्ट करने के बाद अब आप क्या करे यहां पर यह brush tool है ठीक है यह brush tool ले लेंगे और brush tool लेने के बाद दोस्तों देखे कि हम क्या करेंगे यहां पर इस परकार से इसको brush करेंगे ठीक है तो दोस्तो इस परकार से हम यहाँ पर इसको ब्रास कर लेंगे, जहां अमारा कलर कुछ चेंज हो गया है, तो यहाँ पर हम इसको ब्रास कर लेते हैं, थोरा सा, जैसे कि यहाँ रेड था वो अमारा वाइट हो गया था, तो इसको हम थोरा सा ब्रास कर लेंगे, अगर आप चा बना सकते हैं, तो ठीक है दोस्तों देखें कि ये भी red हो चुका है, आप चाहते हैं कि इसको भी red करें, तो ये red होगा, तो red हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, तो दोस्तों देख रहें, ये हमारा बहुत ही आसानी तरीके से ये हमारा complete हो चुका है ये effect, और दोस्तों इस footage इसको, तो दोस्तों एक बाद मैं आपको बता देता हूँ, इसको आपको background कैसे change करना है, तो दोस्तों अगर आप Photoshop 7.0 के अंदर है, तो थोड़ा background चेंज करने में थोड़ा सा परिशानी होता है, क्योंकि आपको ये pen tool से काटना होता है फोटो को, ठीक है, ये pen tool, इस pen tool के म किसी भी हो, आप उसमें भी बना सकते हैं, ठीक है, तो Photoshop 7.0 के अंदर कुछ इस परकार से आपको cutting करना होगा, और इस परकार से आपको बनाना होता है, लेकिन मैं जो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, CS3 के अंदर कैसे करेंगे, ये चीज आप जान लिजिए, कि CS3 के अंदर कैसे होगा, तो दोस्तों अब इसको हम कर देते हैं, इस दोनों लियर को एक लियर बना देते हैं, ठीक है, तो Ctrl plus E करेंगे, ठीक है, तो ये हमारा दोनों लियर जो है, एक हो जाएगा, ठीक है, देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पर लियर 1 हो गया है, लियर 1 हो ग करना है ठीक है उसके बाद दोस्तों आप जा करना है CS3 में यहां पर देखे एक है Magic Word Tool ठीक है दोस्तों Magic Word Tool और यहां है Quick Selection Tool तो दोस्तों यह Photoshop CS3 के अंदर आता है CS6 के अंदर आता है और PSO गेरा में आता है ठीक है यह Photoshop 7.0 के अंदर यह Quick Selection नहीं है आपको यह Magic Word Tool मिलेगा और यहां यह Tool मिलेगा Lazzo Tool ठीक है दोस्तों यहां पर Lazzo Tool आपको मिल जाएगा और यहां Pen Tool मिल जाएगा आप इस किसी भी Tool के मादियम साथ इसको Cut कर सकते हैं ठीक है तो दोस्तों अभी हम आपको दिखा रहे है Quick Selection तो दोस्तों देखे Quick Selection Tools का क्या काम है तो दोस्तों यह Photoshop आप सब्सक्राइब कर दूगा आपको सेंट कर दूगा अपने ड्राइब से या फिर आप अपना Gmail सेंट करेंगे आपके Gmail पर सेव कर दूगा आप वहां से उसको बहुत अच्छे से डाउलोड करके इस्टॉल आप कर सकते हैं ठीक है या फिर आप हमें Anydex पर आकर भी इस्टॉ यहां पर देख रहें इस पर चाहर गया तो इसको क्या करेंगे थोड़ा सा Alt बटन को प्रेस करेंगे Alt को और ऐसे हम जहां जहां हो गया है वहां ऐसे घुमा देंगे तो यह Back हो जाएगा ठीक है ऊपर की और चाहर जाएगा तो देख रहे हैं दोस्तों यहां पर मैंने इसक करेंगे ठीक है यहां फेदर है ठीक है यहां पर राइट क्लिक ऐसे करेंगे यहां पर फेदर आ जाएगा इस फेदर पर क्लिक करने के बाद हम एक या दो या तीन चार फेदर आप दे सकते हैं जितना का जरूरत हो तो मैं यहां पर तीन का फेदर दे देता हूं और यहां ओक कर देता हूँ, अब हम इसको करता हूँ, अपने कीबोर में डिलेट बटन या फिर बैक एस्पेस बटन को किलिक करेंगे, तो मैं फिलाल यहां से डिलेट बटन का प्रियोग कर लिया, ठीक है, तो दोस्तों देखें कि यहां पर डिलेट बटन का प्रियोग करने के बाद, दो तो यहां पर दोस्तों हम लेते हैं एक्जाम्पल की तोर पर एक निव फेस ठीक है दोस्तों निव फेस और निव फीज लेने के बाद दोस्तों यहां पर हमें पिक्सल रहने देना है या फिर इंचेस भी कर लेंगे यहां पर इंचेस कर लेते हैं ठीक है इंचेस और इंचेस हुए है यहां हम इस फूटेज नहीं है यहां पर एको यहां पर इक जाहे रह सकते हैं इसल क्यों तो हम आप की प्रणा के देने के लिए एक ओए है टीक है लिए तो हम यहाँ पर फिलाल इस फूटेज को यूज कर लाथ हूँ नहीं है कूं यहाँ से इस फूटेज को यूज कर लेता हूं वाने गणि आता वावाईसे हम SET कर लेंगे ठीक है दोस्तों तो देखिए कि मैं इससों हम कर देते हैं minimize और यहां पर क्या करते हैं इसको करेंगे ब्लार तो ब्लार करने के लिए हम करेंगे filter फिल्टर पर क्लिक करेंगे फिल्टर पर क्लिक करेंगे यहां जाएंगे ब्लार ब्लार पर क्लिक करेंगे यहां गोशन ब्लार ठीक है इस पर क्लिक करेंगे इसको आप जितन ठीक है दोस्तों तो इसको ऐसे ले आदे के बाद दोस्तों यहाँ पर यह आपको इस साइड दो थोड़ा सा बॉर्डर सा दिख रहा होगा ठीक है तो इसको आप पहलेगे पैन तूल से क्लिक और पैन तूल से क्लिक करने के बाद कुछ इस परकार से इसको आप रिमूब कर द क्या उना से करना परता है तो इसके लिए आप है इस के लिए आप क्या करेंगे आउट सेलेक्ट करेंगे इस पर हम क्लिक यहां पर इस परकार से complete हो चुका है और इसको हम रख दिये ऐसे और तो ठीक है दोस्तों इसी का हमको एक और copy बनाना है इसी का एक duplicate और बनाना है तो हम क्या करेंगे अपने keyboard में shift plus alt बटन को दबा करेंगे और इस पर ऐसे click करके ऐसे करेंगे तो दोस्तों देखें कि हमारा य जैसे कि एक ही photo को mirror कर दे यानि इसको left से right और right से left कर दे तो कैसे करेंगे तो दोस्तों इसको हम करेंगे control plus T से transform तो दोस्तों देखें कि यहां पर यह हमारा चारो साइड यह इस परकार का आपको एक box बन गया होगा ठीक है और यहां पर हम करेंगे right click right click करने के बाद दोस् दोस्तों flip horizontal इस पर हम click करेंगे तो दोस्तों देखें कि यह हमारा mirror हो चुका है ठीक है और यह हमारा इसको जैसे चाहाए वहां पर इसको रख सकते है ठीक है तो दोस्तों मैं इसको यहां पर रहने देता हूं फिलाल example की तोर पर और दोस्तों जैसे कि मैं यहां पर बात कर तो दोस्तों तो देखे कि हमारा इस परकार से इसको ऐसे यहां पर कम कर देंगे ठीक है तो अब यह काफी ज़्यादा खूब शूरत दिख रहा है और यहां पर इस प्लार के साथ यह मैच हो गया भीए ठीक है और दोस्तों यहां पर आप चाहते हैं एक दुल्हे राजा का फ आपके पास couple photo है या फिर नहीं है तो उसको भी आप बना सकते हैं तो दोस्तों next video में हम आपको बता देंगे कि अगर अलग अलग footage को एक साथ couple कैसे बनाते हैं ठीक है जैसे दुलहार दुलहन का एक साथ couple footage कैसे बनाएंगे बहुत सारे डिजाइनों में तो यह चीज हम आपक कुछ डिजाइनिंग करना चाहते हैं album डिजाइनिंग तो आप दोस्तों next video देख सकते हैं हमारा क्योंकि चैनल को विजिट किजेगा तो हमारा उस चैनल में पहले से भी कुछ वीडियो बना करके मैंने उसमें अपलोड किया हुआ है तो आप दोस्तों वहां से भी बहुत स साइस फुर्टेज कैसे बनाते हैं इसका फेस को क्लीन कैसे करते हैं साफ कैसे करते हैं तो यह सभी वीडियो मैंने अल्रेडी डाल चुका है और दोस्तों अगर आप नए वीडियो और भी देखना चाहते है तो आप हमारे चैनल को फ्रफर से सब्स्क्राइब कर लिजे और वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आया होगा, तो एक लाइक कर दे, और वीडियो में किसी भी परकार के आपको प्रसानी का सामना करना करना पड़ता है, तो उसके लिए दोस्तों, आप हमें comment section में link सकते हैं, मैं उस comment का जवाब जरूर दे दूँगा, ठीक है दोस्तो, तो I hope कि ये वीडियो आपको काफी ज्यादा पसंद आया होगा, तो please दोस्तो इस वीडियो को एक like जरू कर दे, और चैनल को subscribe करें, और दोस्तो अगर आप मैंने चैनल में फर्स्ट बार विजिट किये हैं, तो ठीक है दोस्तो, अगर इस परकार का वीडियो आप देखना चाहते हैं, तो आप हमारे चैनल को आगे देखते रहें, ठीक है, तो दोस्तो इस परकार से हम इसको ऐसे करेंगे, दोस्तो यहाँ पर हम कर लेते हैं, इसको जैसे होरीजेंटल करेंगे, जैसे इसको हम इस तो इसको क्या करेंगों, इसो क्या करेंगे हम आपने keyboard में bracket button को दबाएंगे शैसे wollte इंटर button में होता свет चालू और बन्ड ठीक है bracket इसको बोलते हैं तो यहां पर bracket button को दबाएंगे तो यह हमारा उपर निचे होगा ठीक है देख रहे हैं दोस्तों इस परकार से हमारा उपर नीचे होगा तो दोस्तों जैसे कि हम इस लियर को अंदर घुसाना चाहते हैं तो इस परकार से यह अंदर जा चुका है और इस वीडियो को इस लियर को हम ऐसे उपर लाएंगे तो यह उपर आ जाएगा ठीक है इस लियर को हम ऐसे अंदर कर देते हैं और अंदर कर देने के बाद दोस्तों देखें कि यह हमारा इस परकार का प्रेस करेंगे और इस परकार का ऐसे घुमा देंगे इसको करेंगे अब होरीजेंटल ठीक है दोस्तों कांट्रोल टी से ट्रांसफर्म करेंगे के बाद राइट क्लिक करेंगे और फिलिप होरीजेंटल पर क्लिक करेंगे तो यह दोस्तों हमारा इस परकार से कुछ मूव हो तो ठीक है दोस्तो कुछ ही इस परकार से हमारा footage complete हो जाएगा ठीक है और आप जितना चाहिए उस परकार का safe आप बना सकते हैं और दोस्तो अगर आप और भी सारे safe देखना चाहते हैं तो हमारे channel को visit कीजिए और उसमें already पहले से भी बना करके मैंने upload कर चुका है वीडियो के आपको album designing कैसे करना है, safe बना करके कैसे designing करना है और बहुत सारे safe कैसे बनाना है, तो ये चीज मैंने पहले से भी upload करके रखा है और दोस्तों next video भी आप देख लिजिए, next video में भी हम आपको बताएंगे कैसे बनाना है, अगर आप single single photo को couple फोटो बनाना चाहते है जैसे लरका का फोटो, लरकी का फोटो अलग है दुला का फोटो अलग है, दुलिन का फोटो अलग है तो उसको एक साथ couple कैसे बनाएंगे, तो ये हम आपको next video में आपको बताएंगे और और भी सारे shape में कैसे design करते हैं तो बहुत सारे shape भी बनाने को आपको बनाएंगे ठीक है दोस्तो जो आप physical shape बना सकते हैं और उसके बाद दोस्तों मैं बता दू कि आपको ready made project पर कैसे काम करना है तो कुछ इस परकार से आप अपने footage का अच्छा look दे सकते हैं और दोस्तो album design करते हैं तो उसमें देखिएगा कि यह सारे जो effect होता है यह effect काफी ज़्यादा खुबसूरत होता है ठीक है दोस्तो तो वीडियो को अगर आप देख रहे हैं और दोस्तो अगर आप मेरे चैनल में फर्स्ट बार विजिट किया हैं तो प्लीज मेरे चैनल को लाल बटन को दवा कर चैनल को सब्सक्राइब जरू करने और साथ में बैल आइकन को जरूर पेस कर ले ताकि इसी तरकार लेटेस से लेटेस नौलेज़ेवल वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके तो ठीक है दोस्तो मिलते हैं फिर नेक्ट वीडियो में तब तक लिजाहिंद जय वारत बंदे मातरम